आज हम Climate Part 3 में एंटर हो रहे हैं और अब हम जितने भी seasonal rhythms को अंडरस्टेंड कर रहे थें जिसमें हमने पहले winter season को अंडरस्टेंड किया, हमने summer season को अंडरस्टेंड किया और इन दोनों ही season से हमने temperature के scenario को देखा हमने pressure को and pressure से connected winds को observe किया और हमने उसी के साथ precipitation की form उसकी intensity और उसकी nature को observe किया हमने इस lecture के दारान different different aspects of the precipitation सीखें जब हमने summer season की बात की थी तो हमने ये कहा कि ये March से लेकर के beginning of June तक exist करता है यानि कि आप इसको pre-monsoon season भी कह सकते हैं और इसी pre-monsoon context में अगर हम देखें तो हमने आसाम में आने वाली different type of rain को observe कि अगर आप अपनी geography की DR cooler की book में देखेंगे तो आसाम में होने वाली इसी बरसाथ को बारत ओली शीरा नाम से जाना गया है अब जो मैंने लेक्चर में आपको explain किया तो बॉर्दर शीला नाम सेम थेंग है हमने उसका mechanism भी समझा कि वह कैसे होती था उसके बाद हमने ये देखा कि winter season के दौरान इंडिया का यह जो नर्थवेस्टर रिजन है यहां पर Mediterranean Sea region में बने हुए temperate cyclones जो eastward move करते हैं under the impact of the upper air atmospheric circulation यानि कि westerlies जो upper air में westerlies west से east move कर रही है उनके impact में आकर के वो western disturbances एक particular Mediterranean region में बनने के बाद सारा इराक, इरान, पाकिस्तान, क्रॉस करने के बाद इंडिया में एंटर होते हैं और इंडिया में एंटर होने के बाद finally वो जमु कश्मीर, पंजाब, हर्याना, राजस्ता है गंगा की वैली तो दिल्ली तो आए गए, गंगा की वैली बिहार का रिजन अरुनाचल प्रदेश तक जाते हैं तो आप से कोई पूछे की western disturbances कहां जाते हैं तो west हेमालय से लेके east हेमालय पूरवांचल तक चले जाते हैं और इनी के impact में, इनी western disturbances के impact के तहर आसाम में बरसाते होती हैं और हमने कहा था कि उसे tea plantation कहते हैं, वो tea cultivation के लिए बहुत अच्छी होती है इसी summer season के दारान हमने देखा कि दो mechanism simultaneously work कर रहे हैं, दोनों एक दूसरे को compliment कर रहे हैं एक local heating की वज़ा से जो convective mechanism बना है, upward rise in the air और second जो upper air circulation में westerlies का role play कर रहे हैं उसकी वज़ा से upper air circulation में जो suction का एक impact ग्रियट हो रखा है इसकी वज़ा से हमने देखा कैसे जहारखंड में काल बैसाखी नाम की इस समय में weather condition बनती है rainfall उती है, इतने dark clouds होते हैं इसी समय में कुछ और चीज़े होती है, जो इसी north west से आने वाले winds and climatic patterns से connected हैं इसके लिए हम exclusive lecture आज ही रखेंगे, जिसको हम सिर्फ और सिर्फ ये देखेंगे कि winter rainfall है क्या और उसमें बाकी के सारे concepts clear हो जाएंगे, काफी हद तब हो चुके हैं, बाकी mechanism के थूर समझा दिया जाएगे और winter rainfall पे एक exclusive lecture रखेंगे, आज हमें enter होना है, monsoon season में इसी seasonal rhythmic pattern में, आज हम monsoon में enter हो जाते हैं, और monsoon में जितने concepts आज तक आपको climate part 1, part 2 में, separated aspect में समझाएं हैं, उन सबको collectively use करने का समय है आज एक बहुत important चीज आज मैं lecture में induce करूँगा, ताकि आपको सारा कुछ अलग-अलग से ना करना पड़े, जादुई चरीके से समझा जाएगा, तो impact of the monsoon on India, topographical impact on the monsoon and the summer monsoon, तो monsoon से connected जो भी है वो कर दिया जाएगा, एक ही बार में discuss, अब तक कि आपकी पढ़ी हुई जितनी भी जियो-morphological study है, जियो-physics आपने पढ़ी है, आप जियो-physical formations, topographical, वो सारे यूज होंगे, सारी peaks का जिकर करूँगा, river valleys का, उनके deltas का इस्तमाल करूँगा, सारे plateau region का मैं नाम लूँगा, क्योंकि सारा आपको पढ़ा दिया गया है पहले के lectures में, आपने ये सारा पढ़ा सारे आज discussion में आ जाएंगे, तो चलिए, सारी बाते एक साथ करते चले जाएंगे, इस impact को अच्छे से समझेंगे, कि कहां पर droughts हैं और कहां पर floods आते हैं, क्या reason है उनका, वो areas क्यों इस तरह से important है, भारत में Bay of Bengal ब्रांच of the monsoon ज्यादा region कवर करती है, या Arabian Sea, Arabian Sea ब्रां यह सारे concepts अभी आज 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 आपको समझाने शुरू हो जाएंगे, और सारी चीज़ें one by one हम cover करेंगे, जब भी हम monsoon के topic को approach करें, हमें always beginning इस चीज़ से करनी है कि sun का migration pattern क्या है, और sun इस time पर कहां खड़ा है, क्योंकि sun के northward and southward migration से ही pressure belts जो globe की हैं, उसका northward and southward migration होता है और summer monsoon में बहुत सारी चीज़ों का रूल है, अगर summer monsoon में southwest wind का रूल है, तो location and the positioning of the intertropical convergence zone भी important है, जो अगर northward है तो it is northern intertropical convergence zone, NITC, southward है तो it is southern intertropical convergence zone, SITC, बस आप इतना याद रखेंगे, that is intertropical convergence zone, तो उसकी positioning बहुत important है, उस zone में चल रहे ही equatorial westerlies are very important, जो मैंने कल के lecture में सारी समझाई थी, उन westerlies की उत्पत्ती भी समझा दूँगा आज, equatorial westerlies create proper कैसे होई, coriolus force का क्या रूल है, tropical disturbances कैसे बनती है, way of bengal में और उनका क्या important रूल है, क्यों 0 से 5 degree और 8 degree north और 0 से 5 degree और 8 degree south, cyclones नहीं बनते हैं जिसको हम doldrum region भी कह देते हैं, जिसकी वज़ा से इस particular region में आपको cyclones experience नहीं होते हैं, क्यों 0 8 degree से लेकर के 30 degree north, 0 8 degree से लेकर 30 degree south के बीच में majority of the cyclones बनते हैं, जो अगर south, अगर हम USA की बात करें, उसके southeast coast में उसको hurricane कह दिया जाएगा, चाइना के southeast में से टाइफून कह दिय जाएगा, अलग-अलग नाम से अलग रियाज में जाने जाते हैं, यह सब आपको पता हो नहीं है, लोग दे दीजे, किसी context में one by one man, सारा concept discuss करते चला जाता हूँ, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, जून की, ये date तो आप अपने mind में always रख लीजे, जून 1 को, जो monsoon है, व वो भारतिये land mask के साथ आप करके, पहली बार टकराता है, टच करता है, clear, तो जून 1 एक important date है, आपको पता होना चाहिए कि कब आगमन होता है, मौनसून का भारतिये छित्र पर, तो यहां जून 1 है, तो क्या ये always जून 1 को ही आता है, विल्कुल नहीं, ऐसे MCQs statement की form में आत करें, तो ये मौनसून बहुत ही uncertain है, ये जून 1 पर भी आ सकता है, ये delay होने की बात करें, तो ये 2-3 week तक भी delay हो सकता है, और अगर ये advance form में आ जाए, तो ये मई mid में, ये मई 20-22 को भी आ सकता है, तो ये forward, यानिकि advance, end उसके आगे बढ़ने की tendency रखता है, चलूरी नहीं ये उसी date पर आगा, लेकिन majority ये इसी date पर receive होता है, इतनी बात clear है आपको, यहां से एक चीज तो clear होती है, कि ये एक progressive mode में आगे बढ़ता है, यानि कि एक path follow करता है proper, और one by one आगे जाता है, इसमें सबसे important topographical rule इस time पर, ये peninsular India का, ये जो कन्या कुमारी region है, ये land mass हमारा और यहां पर आने वाली जितनी भी important peaks हैं, जैसे कि अनाई बोडी है, उसके बाद cardamom hills है, western guards की, ये bifurcate होता है भारती land mass को टकराने के बाद, और इसकी दो branches बनती है, एक Arabian sea branch बनती है, और एक Bay of Bengal branch बनती है, Arabian sea and Bay of Bengal branches की further division है, Arabian sea branch तीन हिस्सों में बढ़ जाती है, stream 1, 1, 2 and 3 मैं सम्झाओंगा, Bay of Bengal branch दो streams में बढ़ती है, stream 1 and stream 2, I will explain, और बड़े पैमाने पर एक waiting line create होती है, जिस waiting line पे इन दोनों branches को आके meet करना है, और ये waiting line पे भी question आते हैं, और ये waiting line को ही आप भारत का water divide region भी कहते हैं, यही भारत का main water divide है, waiting line भी आजकर shift हो रही है, किसी जमाने में Bay of Bengal की branch और अरावली परवतों के साथ जाने वाली एक branch हिमाचल के region में meet किया करती थी, आज की date में last 5-7 years में उत्राखण में meet करने का काम कर रही है, उसके भी reasons I will explain you, और ये भी बताऊंगा, इतने बड़े पैमाने पर ये जो उतर लेवल पर thunderstorms और इतने जबरदस लेवल पर बिजलियां क्यों गिरती हैं, इसमें दोनों branches का आपस में मिलने का क्या रोला है, cloud burst क्या होता है आज हम समझेंगे, और monsoon burst के concept को हम समझेंगे, चलिए बहले larger aspect में concept को समझने का प्रयास करते हैं, और चीजों को understand करते हैं, इडिया की position को आप notice कर लीजे, सबसे पहले तो Northern Hemisphere में है, और Asian Land Mass का part है, और second aspect आपके सामने, यह यहाँ पर Australia आ रहा है, and that is also very important, यह Southern Indian Ocean में है, और Southern Hemisphere में है, clear? एक important चीज यहाँ पर अब यह आ जाती है, कि जब हमने monsoon के बारे में बात की, तो हमने एक theory यह device की है, कि जितनी भी South East trade winds जो आती है, जब 23rd March की कहानी है, जब Sun equator पे vertical है, जिसे आपने Spring Equinox कहा है, उस दौरान South East trade winds और North East trade winds equator पे ही meet करने का काम कर रहे हैं, और दोनों जब equator पे meet करने का काम करती हैं, तो दोनों वहाँ पर मिलने के बाद, एक anti-clockwise direction में, cyclonic movement बनाते हुए उपर की तरफ उठती हैं, Initially, इनको मिलाने का काम तो इनकी opposite direction से आने वाली concept ही करता है, लेकिन उसके बाद proper उपर उठने के लिए ने थास्ट और उपर उठने की energy जो मिलती है, वो equator के region का ultimate hot होने वाला concept देता है, तो thermal heating concept ने उपर उठने की ताकत देता है, और जब कोई भी water molecule evaporate होता है, वो heat को gain करने के बाद ही evaporate होता है, और ये जो gain की हुई heat है इसके दम पर जब ये उपर उठती हैं, तो उपर उठते हुए, जब ये नीचे थी तो ये फैल गई थी, bomb होने के बाद expand कर गई थी, ज सबसे पहले तो कब तक उपर उठेंगी, जब तक इनका surrounding region cool है, ये air का packet warm हो रखा है, लेकिन उसका surrounding region उस air packet के comparatively cool है, तो वो air उपर उठते ही चली जा रही है, वो से धक्का दे रहा है उपर उठने के लिए, लेकिन एक time पर जब surrounding atmosphere और air के packet का temperature similar हो जाता है, तो condensation की beginning शु ice drops और water droplets form कर देते हैं, ये एक important phenomenon यहां पर पाया जाता है, लेकिन इस दोरान आपको एक चीज़ तो हमेशा जाद रखनी है, कि जब ये packet of air upward move कर रहा है, जो इसने heat gain की थी जिसकी वज़ा से वह water drop evaporation के process के थुरू water vapor बनी थी, उसे अगर वापस से water vapor से water drop बनना है, तो व chain की हुई अंदर hidden अपने अंदर समाहित वह heat release करनी होगी, उसे छोड़ के उसे त्याग करके ही वह वापिस से water drop बनेगा, और वो जो heat अंदर अंतरनहित थी, जिसे उसने छोड़ा है, निकाला है, ये latent heat of condensation होती है, condensation के process की वज़ा से, जो अंतरनहित heat थी, ऊश्मा थी, वो release हुई है, तो heat release हुई है, हुई condensation की विज़ा से, लेकिन वो latent थी, it is latent heat of condensation, और tropical cyclones की अगर हम बात करें, और monsoon की अगर हम बात करें, तो monsoon एक तरह से एक energy ही है, और ये latent heat of condensation ही है, जो tropical cyclones को आगे बढ़ने में मुदत करते हैं, ये latent heat of condensation ही है, जो in convective cell की winds को उपर चलने के लिए मजबूर करते हैं, और ये latent heat of condensation को इसलिए आप heat engine कहते हैं, और इसलिए monsoon को हम ना तो मौसम कहते हैं, ना तो wind कहते हैं, ना तो rainfall कहते हैं, हम इसको energy कहते हैं, क्योंकि ये heat engines ना हो, ये latent heat of energy ना हो, तो ये convective mechanism activate ही नहीं होगा, ये tropical cyclone जो same nature की wind से बन रहे ह हैं, इन्हें आगे बढ़ने की कोई ना कोई और प्रवर्ती बनती ही नहीं है, इसकी वज़ा से आगे बढ़ते ही जा रहे हैं, और ये ही इसको चलायमान बनाती है, तो ये self-driven हो जाते हैं एक समय आने के बाद, due to the latent heat of condensation, तो आपको कुछ concept समझने हैं, समझें, जब sun 23rd मार्च के दारान equator पे था, तो ultimately इस particular position पे ही convergence हो रहा था, साउथ इस और नौर्थ इस रेड़ विंड का, और कन्वर्जन होने के बाद winds जो हैं, वो उपर उठती चली जा रही हैं, और उपर उठने के बाद उनका एक सिरा southward और एक सिरा northward divert हो रहा है, और वो जाक करके गिर रहें, 30 degree south and 30 degree northward, इस समय में सारी pressure belt अपने अपने position पे located ही है, वो displaced नहीं है, लेकिन जैसे ही situation बतलेगी, for every one month, sun 8 latitudes cross करता है, मैंने आपको बताया था, तो sun जैसे ही equator से northward आएगा, तो Indian, कन्या कुमारी रिजन, ये 8 degree latitude पे fall करता है, तो April के month में sun यहाँ पर पहुंच जाएगा, और उसी के साथ साथ आने का काम करेगी, वही intertropical convergence zone, क्योंकि जहाँ पर sun fall करेगा, वहीं पर temperature low होगा, वहीं पर temperature high होगा, due to the reception of the insulation or the reception of the heat, और जहाँ पर temperature high होगा, वहीं से हवाएं surface के साथ संपर्क आ करके, गर्म हो करके फैलेंगी, और फैल करके, हलकी हो करके, density low होने की वज़ा से उपर उठेंगी, तो वहीं पर convective mechanism होगा, और जहाँ पर convective mechanism बनेगा, वहीं पर surface level पर vacuum create होगा, वाइड करेट होगा, और उस वाइड को फिल करने के लिए, south east rate winds and north east rate winds वहीं आ करके मिलेंगी, तो अपरेल 23rd के अगर हम बात करें, तो sun करने हैं, वमारी के बिल्कुल south में हैं, और ultimately इसी समय में इसी जगा पर intertropical convergence zone भी है, तो किसी भी सूरत में, अब यहीं से air upward move हो रही है, तो यहीं पर vacuum और void grade हो रहा है, तो यहीं पर आके meet करना है, south east and north east rate winds को, लेकिन feral का एक law है, कि कोई भी चीज, अगर प्रिथवी से उपर हवा में उड रही है, पक्षी है, हवाई जहाज है, rocket है, ballistic missile है, द reflect होती है, और southern hemisphere में towards the left, तो equator cross करते ही, यह south east trade wind जो है, यह southwest हो जाएगी, और इसे आकर के meet करना है, यहाँ पर south India के region में, intertropical convergence zone पे, और इसका नाम हम हो गया, northern intertropical convergence zone, एकवेटर के north में है, और north जैसे जैसे यह बेल्ट उपर जाती चली जा रही है, जीरो से लेके 30-35 degree जो बेल्ट है, वो है trade winds का बेल्ट, जैसे जैसे हम 8 degree की तरफ आया है, मतलब हमने north east trade wind से उसका वो प्रीवियस ली उक्यूपाइड रिजन छीन लिया है, हमने north east trade wind से उसका प्रीवियस ली उक्यूपाइड रिजन चीन लिया, पहले वो 0 degree equator तक आ रही लेकिन अब वो सिरफ 8 degree northern hemisphere तक ही आप आ रही है, लेकिन यह बहुत बड़ा भरम होगा, कि north east trade wind खत्म हुई है, वो अपने उसी बैंड में फ्लो कर रही है, बस northward shift हुई है, वो खत्म नहीं हुई है, वो shift हुई है, और वो northward, northward, northward ही shift होती चली जाएगी, और जैसे जैसे sun northward move करता चला जाएगा, हर 11 month पे 8 degree latitude क्रॉस करता चला जाएगा, तो एक समय ऐसा आएगा, जब वो 8 degree से उपर बढ़ करके, मई के मन्थ में, almost 16 degree के around आ करके focus कर जाएगा, और इस समय में, जो intertropical convergence zone है, वो कहीं इस region में activate हो जाएगी, इसकी बजा से north east trade wind का band, जो 0 से लेक चला जाएगा, तो भारतिया region में, particularly Indian region में, उसका expense खतम होता चला जा रहा है, लेकिन वो कहीं बीचे किसकता चला जा रहा है, लेकिन pressure belts northward move करनी तो वो भी किसकता चला जा जा रहा है, और जैसे ही sun, finally, और 8 degree उपर बढ़ करके, यह 23.5 degree Tropic of Cancer पे focus करेगा, वर्टिकल होगा तो ultimately और 8 degree उपर उठने का काम करेगी intertropical convergence zone, जो intertropical convergence zone sun की vertical race के fall से आगे आगे चल रही है, तो ultimately वो कहीं न कहीं इस गंगा के मैदान में लाई करने का काम करेगी, और अगर वो यहां गंगा के मैदान में है, तो northeast trade winds का बैंट कहीं और पीछे किसक जाएगा, और इसी चल important theory है, इस theory के through, हमें दो बाते तो सिट्ट हो गई है, हमने दो चीज़े conclude कर लिए हैं यहां से, हर चीज atmosphere में monsoon के लिए role play कर रहे हैं, कोई एक single चीज नहीं, जब हम बात करते हैं, हैले से लेकर के 1686 से, तब से लेकर के एकदम recent हम आ जाते हैं, 1951 flown की dynamic theory, 1952 potashwaram की upper hair jet easterly theory 1972-73 में monax experiment इंडिया रशिया का, कुछ भी study करिए, किसी ने भी आकर के ऐसा नहीं हो सकता कि पिछली theory violet हो गई है, addition हो रहा है, monsoon एक complex phenomena और उसमें सब कुछ जुडता ही चला जा रहा है, हम day by day कुछ नहीं चीज़ों को degote कर रहे हैं, पिछला negate नहीं हो रहा है, हैले की differential heating of land and ocean वाली theories, 100% intact है, मौसम के साथ, flown की theory proper important है, कोटेशोर की बाद भी important है, Tibetan highland का जो monax experiment दिया, वो भी important है, सब कुछ usable, सारे यह आयाम हम इसलिए पढ़ रहे हैं, अब जब हम देख रहे हैं, कि मान लीजे, intertropical convergence zone नौर्दवर्ड आ चुका है, इंडिया के रिजन में, और और वो कहीं न कहीं दुल्दा की वैली में concentrate कर चुका है, तो इस से हमारे सामने दो परिसितियां ये create हो रही है, परिसितियां कुछ ऐसी create हो रही है, जो ट्रॉपिकल परमर्जन जोन है, जहां पर नौर्थीस्ट एंड साउथ वेस्ट वेस्ट विंड्स आ करके converge कर रही है तो सबसे important aspect की ये है, कि southwest winds इस conversion zone की वज़ा से पूरे भारत से वह रही है, और 15th of July वो date होती है, जब पूरे इंडिया में monsoon established हो जाता है, आप से पूछे कौन सी date है, 15th of July, in the mid of the July, लेकिन जब हम बाद जून की करते हैं, जब Tropic of Cancer पे sun vertical है, तब पूरा गंगा की घाटी, ये पजाब हर्याना के region में concentrate हो जाता है monsoon, जब मुकश्मीर और अपर region में चला जाता है, 15th of July तक पूरा इंडिया कवर हो जाता है, तो इस particular time तक हमने explain क्या करना चाहा, ये southwest monsoon की, ये जो wind की particular movement है southwest न और्ट-East की तरब, ये establish हो गए क्योंकि ये intertropical convergence zone नौर्टवर्ड North East और South East से आगर की जब winds रखरा रही थी, तो इनमें एक band of wind create हो जो west से east जा रही थी, surface पे, surface पे, उनको हमने कहा था, equatorial westerlies, उसका reason क्या था, equator पे Coriolis force बहुत कम होती है, यही कारण है कि 0 degree से 5 और 8 degree north, 0 degree से 5 और 8 degree south cyclones नहीं बन पाते, और cyclones नहीं आते, because Coriolis force जब तक wind क direction को proper deflect नहीं करेगी, तब तक आप circulatory motion नहीं provide कर सकते है, उतना जबर्दौस इसकी वज़ा से cyclone उतनी existence में नहीं आते, लेकिन, जैसे ही wind northern hemisphere में proper enter होती है, जैसे ही wind southern hemisphere में enter हो, तो Coriolis effect उस पे जाला लगेगा, क्योंकि Coriolis effect एक pseudo effect है, वो wind की रफदार पे निर्वर करता है, वो wind की intensity में निर्वर करता है, वो अपने आप में कोई force नहीं है, और wind equator को cross करने के बाद intense होती है, चाहे वो north में हो या south में हो, तो इस equatorial region में जब south east और north east trade winds मिल रही थी, तो Coriolis effect बिल्कुल 0 भी नहीं है, क्योंकि intertropical convergence zone proper equator पे नहीं बनता है, उससे just उपर बनता है, 0 स 5 degree latitude के around बनता है, पूरा equator पर नहीं बनता, तो ऐसे में, जो south east से trade wind आई है, ये आने के बाद warm हो करके उपर उड़ गई है, लेकिन कुछ residual part इसका surface पे है, जो north east से trade आई है, इसका कुछ residual part है, तो अगर इस theory के according हम देखने का प्रयास करें, तो हम ये कह रहे हैं कि earth जो है, west to east rotate करने का काम कर रही है, और अगर हम south east trade wind को देखें, equator पर आई है, तो equator just cross करते ही, ये किस तरफ भूमना चाहेगी, towards the right, तो ये यहां से आई है, towards the right हो जाएगी, तो इसकी westerly direction हो गई, और जो north east से आ रही है, ये towards the left, तो ये आई है, towards the left, तिके दोनों के collaboration से, एक packet of wind ब लाउप लाई हो रहा है, ये equatorial westerly को अपने साथ ही proper लेके जाती है हमेशा, intertropical convergence zone, और जैसे जैसे वो hair latitude में जा रही है, 8 degree, 9 degree, तो वहां पर feral का लाउप ज्यादा strong लग रहा है, वहां पर deflection force ज्यादा लगी ही, क्यों? क्योंकि जैसे जैसे आप intertropical convergence zone को अपर लेकर करके जा रहे हैं, तो ocean and land के बीच में temperature का contrast बढ़ता चला जा रहा है, और जैसे जैसे temperature का contrast बढ़ता चला जाएगा, वैसे जैसे इंटर ट्रोपिकल convergence zone में convective mechanism intense होता चला जाएगा, वैसे ही उतनी तेजी से वहां पर vacuum बनेगा, और जितनी तेजी से वहां पर vacuum बनेगा, उत विंड को आना है जैसे कि Southwest और नौर्थ इस्टेड विंड और जितनी तेजी से वह दूसरे से आकर भिढ जाएंगी उतनी तेजी से भूमने का काम करेंगी उतनी तेजी से साइकलोनिक रेंफॉल्स बनने का काम करेगा तो कुल मिला करके अगर हम इस थियूरी के अगॉर्डिंग देखें तो इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जन जोन का नौर्थ और सौदवर्ड जाना इस वेरी बिग गेम प्रपॉंडड बाय दा फ्लॉन इस डैनेमिक ट्यूरी डैन जोन बना प्रेशर ग्रेडियंट बना इसी की वज़ा से बिंड का मुव्मेंट प्रॉपर ओशियन से टूर्ज दा लैंड हो रहा है यह तो फैक्टर है इसी टेंप्रेचर की वज़ा से ही तो इंटर टॉपिकल कन्वर्जन जोन से भी बिंड सर्फिस से टक्राने के बाद कर्वेक्टिव मेकानिजम बना करके उपर उड़ रही है तब ही वैक्यूम हो रहा है तो बनना ही पहली बात तो किसकी वज़ा से है और दूसरी बात संकी सीधी वर्टिकल रेस का रिसी होना तो टेंपरेचर थर्मल त्यूरी वह तो कभी निगेट नहीं होगी उसमें हमने इक चीज और जोड़ दी पडिक्लर बैंन और इंट्र ट्रॉपिकल रहाँ वहां पर फ्लो करती है और इसकी वैजसे फिर रेंग करती है। और तीसरा concept clear होगे कि एक्विटोरिल वेस्ट इंगी से लगा हुआ इंट्रोफिकल कन्वर्जेंट जोन अब इंडिया में यहां पर है तो यह मजबूर कर रहा है इंड विंड को ओशियन वाली को यहां तक गंगा के मैदान तक आने के लिए साउथ वेस्ट और यह ओशियन स झाला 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